नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा आयोजित किया गया था, जिसका संभावित आंसर हम लेकर आए हैं। हमारा प्रश्न पेपर सेट ए है, जिसमें हम सामान्य ज्ञान भाग एक में गणित के एक से लेकर तीस प्रश्नों के संभावित आंसर देखेंगे। इससे पहले हमने वीडियो में 121 से 150 तक करंट अफेयर के वीडियो अपलोड किया है। आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसे देखिएगा। पहला प्रश्न है, यदि चार सौ उनसठ गुणित छियालीस गुणित अट्ठाईस स्टार गुणित चार सौ चौरासी के गुणनफल के इकाई के स्थान पर दो है तो स्टार के स्थान पर अंक होगा, तो इसका जवाब होगा सात। दूसरा प्रश्न है, वह सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात करो जिसे एक सही एक बटा तीन, दो सही एक बटा चार, तीन सही एक बटा दो और चार सही एक बटा पाँच से पूर्ण भाग दिया जा सके, तो इसका सही जवाब होगा दो सौ बावन। तीसरा प्रश्न है, दो बिजली के तार एक नौ मीटर सात सेंटीमीटर तथा एल्युमिनियम का एवं दूसरा पाँच मीटर बारह सेंटीमीटर लंबा तांबे का है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चौंसठ सेंटीमीटर। ऑप्शन सी चौंसठ सेंटीमीटर इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, किसी बांस के डंडे का शून्य दशमलव एक वा भाग एवं पाँच बटे आठवां भाग क्रमशः कीचड़ और पानी में डूबा हुआ है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी दस मीटर। पांचवा प्रश्न है, तीन हजार चार सौ बीस बटा उन्नीस बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह बटा शून्य दशमलव शून्य एक गुणित सात, तो इसमें प्रश्नवाचक की जगह पर संख्या होगी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। छठवां प्रश्न है, पाँच साल पहले आंसू की माँ की उम्र आंसू की उम्र से तीन गुनी थी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पंद्रह वर्ष। निर्देश दिया है सात से नौ के लिए, निर्देश को अच्छे से पढ़िए और उसके बाद प्रश्नों के जवाब दीजिए। तो सातवां प्रश्न है, अक्षर अक्षय द्वारा सभी छह विषयों में पाए गए कुल अंक है, तो इसका सही जवाब होगा चार सौ उनचास ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, जगदेश का कुल प्रतिशत कितना है, तो साठ है। उन विद्यार्थियों की संख्या जिन्होंने सभी विषयों में साठ प्रतिशत या उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं, तो ऑप्शन दो सही होगा डी में।
दसवां प्रश्न है, एक व्यक्ति ने एक वस्तु खरीदी और उसे पाँच प्रतिशत लाभ में बेच दिया, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी दो सौ रुपये। ग्यारहवां प्रश्न है, एक फल बेचने वाला अपने संतरे एक कीमत से बेचने पर बीस प्रतिशत लाभ कमाता है, तो इसका सही जवाब होगा सात दशमलव दो रुपये। बारहवां प्रश्न है, सोलह हजार पर नौ महीने का बीस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज होगा दो हजार पाँच सौ बाईस, ऑप्शन सी। तेरहवां प्रश्न है, व्यंजक दो ऋण एक बटे तीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी एक हजार एक बटा तीन। चौदहवां प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए और बताइए कि कौन सा विकल्प सही है। तो इसमें दोनों विकल्प सही हैं, ऑप्शन सी सही होगा, एक और दो दोनों सही होंगे। पंद्रहवां प्रश्न, वह संख्या जिसे 555 और 445 के योग से भाग देने पर उसके अंतर का दुगुना योगफल प्राप्त होता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए दो लाख बीस हजार तीस। सोलहवां प्रश्न, सीता ने 10 प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से पाँच हजार दो वर्षों के लिए जमा किए, तो इसका सही जवाब होगा सतहत्तर दशमलव पाँच। सत्रहवां प्रश्न, दो बहुभुजों की भुजाओं की संख्या का अनुपात एक अनुपात दो है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी एक सौ पचास। अठारहवां प्रश्न, दो वृत्तों की उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई जिन, जिनके केंद्र 25 सेंटीमीटर की दूरी पर हो और त्रिज्या 15 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर हो, तो इसका सही जवाब होगा 24 सेंटीमीटर, ऑप्शन सी। उन्नीसवां प्रश्न है, एक बेईमान विक्रेता उसकी वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचने की वकालत करता है, इसका सही जवाब होगा चार सही एक बटा छः प्रतिशत। बीसवां प्रश्न, एक नियोक्ता अपने कर्मचारियों की संख्या में सात अनुपात पाँच के अनुपात में कटौती करता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी घटेगा चौदह अनुपात नौ। अगला प्रश्न है, किसी मशीन के अवमूल्यन की दर दस प्रतिशत प्रति वर्ष है, तो इसका सही जवाब होगा एक लाख इकतीस हजार दो सौ बीस और दो लाख, ऑप्शन बी। बाईसवां प्रश्न, एक व्यक्ति मैसूर से बेंगलोर चालीस किलोमीटर, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तेईसवां प्रश्न, किसी परिवार के छह बच्चों की औसत आयु आठ वर्ष है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी साठ वर्ष। अगला प्रश्न है, आबिर की वर्तमान आयु पूजा की आयु की एक दशमलव पाँच गुणा है, तो इसका सही जवाब होगा अट्ठाईस वर्ष, अट्ठाईस वर्ष। पच्चीसवां प्रश्न है, जिसमें आपको मान बताना है, तो मान होगा पाँच। छब्बीसवां प्रश्न, दो स्टेशन ए और बी एक दूसरे से सीधी रेखा में 110 किलोमीटर दूर है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सुबह दस बजे।
सत्ताईसवां प्रश्न, किसी यात्रा का एक तिहाई रास्ता 25 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, तो इसका सही जवाब होगा तैंतीस सही एक बटा तीन। अट्ठाईसवां प्रश्न, किसी दो बहुभुज की भुजाओं की संख्या का अनुपात, इसका सही जवाब होगा पंद्रह और बारह, ऑप्शन सी। उनतीसवां प्रश्न, वर्गाकार बगीचे का क्षेत्रफल, तो इसका सही जवाब होगा छः घंटे चालीस मिनट। और अंतिम प्रश्न, किसी वृत्त की त्रिज्या नौ सेंटीमीटर है, तो इसका सही जवाब होगा four under root two centimetre, option B, चार अंडर रूट टू ऑप्शन बी सही होगा। थैंक यू दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।